स्वागत दोस्तों आप सभी का अपने YouTube channel education point पर। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे PHYSICAL EDUCATION का Chapter 2। फ्रेंड्स, ये Chapter 2 का पार्ट नंबर 4 है। अगर अभी तक आपने मेरे पार्ट 1, 2, 3 नहीं देखे हैं इस चैप्टर के, तो जल्दी से पहले आप उनको देख लीजिए, क्योंकि पहले उनको समझना जरूरी होता है। ये आधा अधूरा चैप्टर होगा अगर आप सीधे इसको समझेंगे तो। ठीक है फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले टॉपिक हमारे सामने है प्रतियोगिता से पूर्व आहार। फ्रेंड्स, जो ये वाले जो टॉपिक हैं इस वाले पार्ट में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत बार रिपीट होते हैं कि प्रतियोगिता से पूर्व आहार खिलाड़ियों के लिए क्या होना चाहिए, उसके दौरान क्या होना चाहिए और उसके बाद में क्या होना चाहिए। तो एक एक करके सारे पढ़ते हैं हम। सबसे पहले हमारे सामने लिखा है प्रतियोगिता से पूर्व, यानी कि प्रतियोगिता से पहले आहार कौन-कौन से ग्रहण करने चाहिए एक खिलाड़ी को। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर है वसा को ग्रहण न करें। फ्रेंड्स, ये मैंने आपके लिए पॉइंट बना के रख दिए हैं कि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप ऐसे पॉइंट बनाकर लिखकर या फिर अपनी तरफ से बना सकते हैं और इसकी explanation करनी है आपको 2-3 लाइनों में, उससे ज़्यादा मत कीजिएगा। तो यह है वसा को ग्रहण न करें। फ्रेंड्स, जो खिलाड़ी हैं प्रतियोगिता से पहले उन्हें वसा को ग्रहण नहीं करना चाहिए। वसा यानी कि फैट, इंग्लिश में इसको फैट बोला जाता है। जो वसा युक्त जो भोजन है उसको नहीं ग्रहण करना चाहिए। जो खिलाड़ी है उनको जो वसा युक्त जो भोजन होता है वो नहीं खाना चाहिए। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि फ्रेंड्स जो वसा है वह पाचन श-, जो हमारे शरीर में जो पाचन क्रिया होती है उसमें अधिक समय लेती है। इसलिए जो खिलाड़ी है उन्हें 3 से 4 घंटे पहले, प्रतियोगिता से 3 से 4 घंटे पूर्व वसा का सेवन नहीं करना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है अत्यधिक जल का सेवन व कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन। फ्रेंड्स, जो खिलाड़ी हैं उन्हें अत्यधिक जल, अत्यधिक यानी कि बहुत अधिक जल, अपने खान जो प्रतियोगिता से पूर्व जो उनका आहार है उसमें अत्यधिक जल का सेवन करना चाहिए। प्रतियोगिता से कितने घंटे पहले, 3 या 4 घंटे पहले उन्हें ज-, अत्यधिक जल का सेवन करना चाहिए, जिससे कि उनके शरीर में निर्जलीकरण ना हो सके, उनके शरीर में जल की कमी ना हो सके। जब वह प्रतियोगिता में भाग ले चुके होंगे उस समय उनके शरीर में जल की कमी महसूस ना हो। जो खिलाड़ी होते हैं आप जानते हैं उन्हें उनके शरीर से कितना अधिक पसीना निकलता है। इसके लिए फ्रेंड्स उन्हें जल का अत्यधिक सेवन करना चाहिए जिससे उनके शरीर में जल की कमी ना हो। और कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन, फ्रेंड्स जो कार्बोहाइड्रेट युक्त, जिस भोजन में कार्बोहाइड्रेट शामिल हो ऐसा भोजन करना चाहिए फ्रेंड्स उन्हें, ठीक है, क्योंकि उन्हें ताकत की अत्यधिक जरूरी, जरूरत होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है हमारे सामने तरल पदार्थों का सेवन।
फ्रेंड्स, जो तरल पदार्थ हैं जिसमें अत्यधिक पानी होता है, ऐसे भोजन करना चाहिए। जैसे कि कोई सब्जी खा रहे हैं तो उसमें अत्यधिक पानी होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। इसी प्रकार से जैसे तरबूज हो गए, इस तरीके के फल खाने चाहिए उन्हें, जिससे कि उनके शरीर में पानी की कमी ना हो सके और सूखापन उन्हें महसूस ना हो। अगला है चीनी का उपयोग ना करें। फ्रेंड्स, जो चीनी है वह पाचन शक्ति में बहुत अधिक समय लेती है, इसलिए जो खिलाड़ी है उन्हें चीनी का उपयोग नहीं करना चाहिए। जब वह चीनी का उपयोग करते हैं तो उनके शरीर में थकावट महसूस होती है। जब हम अत्यधिक चीनी का उपयोग करते हैं तो हमारे शरीर में थकावट महसूस होती है, इसलिए जो खिलाड़ी है उसे तो बिल्कुल भी चीनी का उपयोग नहीं करना चाहिए उस समय जिस समय उसकी प्रतियोगिता शुरू हो रही हो, उसे दो या तीन घंटे पहले, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है गैस निर्मित आहार न लें। जिस आहार से, जिस भोजन से गैस हमारे शरीर में बनती हो, एसिडिटी हमारे शरीर में होती हो, ऐसे आहार खिलाड़ी को नहीं लेने चाहिए। जैसे कि बंद गोभी हो गई, इस प्रकार के आहार खिलाड़ी को नहीं खाने चाहिए, भोजन नहीं खाना चाहिए, जिससे उनके शरीर में गैस निर्मित हो, गैस का निर्माण हो, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है लाल मिर्च से परहेज। जो खिलाड़ी हैं जो प्रतियोगिता में भाग लेने जा रहे हैं उन्हें अपनी प्रतियोगिता से पहले लाल मिर्च का सेवन नहीं करना चाहिए, ना तो उनके सीने में जलन हो सकती है और उन्हें सूखापन महसूस हो सकता है और उनके शरीर में गैस का भी निर्माण हो सकता है लाल मिर्च से, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब इसके बाद देखते हैं फ्रेंड्स, अब हमारे सामने है प्रतियोगिता के दौरान आहार। फ्रेंड्स, हमने पहले पढ़ा था प्रतियोगिता से पूर्व आहार, अब है उसके दौरान, यानी कि जब प्रतियोगिता शुरू हो जाती है उस समय कौन सा भोजन एक खिलाड़ी को ग्रहण करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ग्लूकोज पेय का सेवन, जो ग्लूकोज पेय होता है, जो ग्लूकोज आता है उसे पानी में घोलकर जो खिलाड़ी उसे ग्रहण करना चाहिए प्रतियोगिता शुरू होने के आधे घंटे बाद, और प्रतियोगिता के दौरान भी कर सकता है वह, जिससे कि उसके शरीर में उस शक्ति की मात्रा अत्यधिक हो जाती है। जो शक्ति उसे अपने खेल के लिए आवश्यक है उसे प्राप्त हो जाती है। जो शक्ति उसे अपने खेल के लिए आवश्यक होती है वह शक्ति उसके शरीर में उत्पन्न हो जाती है, जिससे वह जल्दी थकता नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है क्षतिपूर्ति पेय का सेवन। फ्रेंड्स, जो क्षतिपूर्ति पेय आते हैं, जो क्षतिपूर्ति, या तो वह एक गिलास पानी में नींबू डालकर पी सकता है जो खिलाड़ी क्षतिपूर्ति पेय रिकवरी जो ड्रिंक होती है वह ले सकता है, जिससे कि उसे थकान महसूस नहीं होगी अपनी प्रतियोगिता के दौरान। अगला है आधा घंटा पूर्व कॉफी व चाय का सेवन। फ्रेंड्स, ये सबसे ज़्यादा लाभदायक है जब खिलाड़ी अपनी प्रतियोगिता शुरू होने के आधा घंटे बाद, आधा घंटे बाद कॉफ़ी या फिर चाय का सेवन करता है। इस प्रकार के पदार्थों का जब वह सेवन करता है तो उसे कमजोरी महसूस नहीं होती, क्योंकि इसमें चीनी मिली हुई होती है कॉफ़ी या फिर चाय में, जिससे कि उसके अंदर जो शक्ति की मात्रा कम नहीं होती है।
अगला है शराब व धूम्रपान का सेवन न करें। फ्रेंड्स, जो खिलाड़ी है, जब प्रतियोगिता शुरू हो जाती है उस समय उसे शराब व धूम्रपान का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर कोई खिलाड़ी शराब व धूम्रपान का आदी हो चुका है तो उसे अपनी प्रतियोगिता के दौरान शराब व धूम्रपान का बिल्कुल भी सेवन नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, अगला है पानी का सेवन। प्रतियोगिता के दौरान खिलाड़ी को सबसे अत्यधिक जरूरत होती है पानी की, जिससे उसके शरीर में पानी की कमी ना हो सके। इसीलिए जो खिलाड़ी है उसे पानी थोड़े थोड़ी देर में जब उसे टाइम मिलता है अपने प्रतियोगिता के दौरान उसे पानी का सेवन करना चाहिए, जिससे कि उसके शरीर में पानी की कमी ना हो। प्रतियोगिता के बाद आहार। हमें प्रतियोगिता खत्म होने के बाद जो खिलाड़ी है उसे प्रतियोगिता खत्म होने के बाद कौन से भोज्य पदार्थ ग्रहण करने चाहिए। सबसे पहला है इसमें एक घंटा बाद सभी, जो ये एक घंटा बाद सभी भोज्य पदार्थों की सामान्य मात्रा। फ्रेंड्स, जो खिलाड़ी है उसे एक घंटा, जब उसकी प्रतियोगिता एक घंटा हो जाए खत्म हुए, उस समय उसे सभी प्रकार के भोज्य पदार्थ ग्रहण कर सकता है वह, ठीक है। उसमें कोई रूल्स नहीं होते कि उसे इसी प्रकार के भोजन का ग्रहण करना है, उसे किसी प्रकार का भोज्य पदार्थ वह ग्रहण कर सकता है। अगला है फ्रेंड्स, फलों का रस, ग्लूकोज, पेय आदि का सेवन करना चाहिए। फ्रेंड्स, जो ये खिलाड़ी होता है उसे प्रतियोगिता के बाद फलों का रस अत्यधिक मात्रा में लेना चाहिए, या फिर ग्लूकोज है उसका सेवन करना चाहिए, या फिर जो क्षतिपूर्ति पेय आते हैं वह ग्रहण करने चाहिए, जिससे उसके शरीर में पानी की मात्रा कम ना हो। अगला है, और फ्रेंड्स जो ये फलों का रस उस खिलाड़ी को भी ग्रहण करना चाहिए जो जैसे कि धावक होते हैं, उन सभी खिलाड़ियों को, धावक वगैरह खिलाड़ी जो होते हैं उनको ये सारे पेय पानी की जगह इस्तेमाल करने चाहिए, ठीक है दोस्तों। अगला है भारी आहार न लें। देखिए, जो खिलाड़ी प्रतियोगिता के बाद हर प्रकार का भोजन खा सकता है, पर ऐसा नहीं कि वह हर हर प्रकार का खा सकता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वह हल्का भोजन न करे, उसे कम मात्रा में ही खाना चाहिए। भारी आहार उसे नहीं लेना चाहिए एकदम से, जिससे कि उसका शरीर खराब हो सकता है। अगर वह पूरे दिन से हल्का भोजन खाता हुआ आया है तो उसे एकदम से अपना भारी भरकम आहार नहीं लेना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अगला है पर्याप्त मात्रा में पानी। जो खिलाड़ी है उसे पर्याप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए, समय समय पर उसे पानी पीना चाहिए, जिससे कि उसके शरीर में पानी की कमी ना हो सके। जो खिलाड़ी होते हैं उनके शरीर में अत्यधिक पानी की कमी होती है, इसलिए उन्हें पानी की मात्रा का अपना ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें उन्हें कितनी जरूरत है पानी की और वह कितना पानी पी रहे हैं। आहार पूरक। दोस्तों, जो आहार पूरक होता है वह होते हैं जब किसी व्यक्ति या फिर बच्चे के अंदर या फिर कोई भी बूढ़ा हो उसके अंदर किसी भी आहार जो होते हैं, जैसे खनिज की कमी हो जाती है, विटामिन की कमी हो जाती है, तो उन्हें गोलियाँ दी जाती हैं डॉक्टर के द्वारा, उसे आहार पूरक कहा जाता है। यह हो गया सरल शब्दों में समझाना। अब इसकी डेफिनेशन हम पढ़ते हैं, क्योंकि डेफिनेशन ही हमें याद रखनी होती है, उसी तरीके से हमें लिखना होता है अपने एग्जाम में। पूरक आहार वह होते हैं, वह आहार होते हैं जिसे नियमित भोजन में छूट गए पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने के लिए अतिरिक्त रूप से दिया जाता है। देखा फ्रेंड्स, आपने यहाँ पर लिख रखा है कि पूरक आहार वह होते हैं जो भोजन लेने के दौरान जो छूट जाते हैं, जो पोषक तत्व, उनकी कमी को पूरा करने के लिए पूरक आहार दिए जाते हैं। ठीक है, यह किस रूप में उपलब्ध होते हैं? यह गोली, सिरप अथवा चूर्ण के रूप में उपलब्ध होते हैं, जिन्हें दूध या फिर पानी के साथ मिलाकर दिया जाता है। ठीक है, अब जो पूरक आहार है वह तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला है प्राकृतिक पूरक आहार, और दूसरा अर्ध कृत्रिम पूरक आहार, और तीसरा कृत्रिम पूरक आहार। तो प्राकृतिक पूरक आहार फ्रेंड्स वह होता है जब जो प्राकृतिक पूरक आहार होता है वह जो प्रकृति से प्राप्त आहार होते हैं उसे प्राकृतिक पूरक आहार कहा जाता है। इसके उदाहरण में हम लिखेंगे पेड़ों से जो चीज पेड़ों से प्राप्त होती है वह प्राकृतिक पूरक आहार है। जैसे कि पेड़ों से सब्जियां प्राप्त हो सकती है हमें, हमें फ्रूट्स प्राप्त हो सकते हैं, फल, तो यहाँ पर हम इसके उदाहरण में लिख देते हैं पेड़ों से। दूसरा जानवरों से, जैसे कि मांस, दूध हो गया, जैसे कि गाय का दूध हो गया, इसी प्रकार से। ठीक है दोस्तों, अगला हो गया, अगला लिखेंगे हम इसमें अंकुरित दालें। और अलसी का तेल हो गया, जैसे कि ये हो गए प्राकृतिक पूरक आहार के उदाहरण। अब अर्ध कृत्रिम पूरक आहार क्या होता है दोस्तों? जो अर्ध कृत्रिम पूरक आहार होता है दोस्तों वह होता है जो हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं, उसमें रासायनिक तरीकों से कुछ बदलाव करके उसे हम हमें दिया जाता है। जिस प्रकार से इसका उदाहरण देखते हैं हम, इसका उदाहरण होगा दूध का पाउडर। दोस्तों जो दूध वाला जो पाउडर आता है वह इसका उदाहरण है। अब तीसरा है वह कृत्रिम पूरक आहार। कृत्रिम पूरक आहार वह होते हैं जो पूरे तरीके से कृत्रिम तरीकों से बनाए जाते हैं, जैसे कि विटामिन की गोलियां जो आती हैं।
यह विटामिन की गोलियाँ कृत्रिम पूरक आहार का उदाहरण है, ठीक है। अगला है आहार पूरक लेते समय ली जाने वाली सावधानियाँ। जब आहार पूरक हम ग्रहण करते हैं उस समय हमें कौन कौन सी सावधानियाँ अपनानी चाहिए, ये हमारे सामने है। डॉक्टर या आहार विशेषज्ञ से परामर्श। सबसे पहले हमें डॉक्टर या फिर आहार विशेषज्ञ जो होते हैं उनसे परामर्श कर लेना चाहिए, बातचीत कर लेनी चाहिए। बहुत सारे व्यक्ति इस प्रकार के होते हैं कि वह अपने आप को ही डॉक्टर समझ लेते हैं और कोई भी दवाई लेने लग जाते हैं। जैसे कि कोई भी व्यक्ति यह समझ लेता है मेरे अंदर विटामिन की कमी है तो मुझे विटामिन की गोलियाँ ले लेनी चाहिए। आपने देखा भी होगा, पर ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें डॉक्टर या फिर आहार विशेषज्ञ से पहले राय लेनी चाहिए और अपनी जांच करवानी चाहिए। जब वह हमें परामर्श देंगे कि तुम्हें यह चीज़ लेनी है, आहार पूरक यह लेना है, तो हमें वह चीज़ ग्रहण करनी चाहिए। ऐसी अपने आप खुद डॉक्टर नहीं बन जाना चाहिए। अगला है अतिरिक्त शुगर से मुक्त की जांच। दोस्तों जो आहार पूरक होते हैं हमें यह जांच कर लेना चाहिए कि उनमें शुगर की मात्रा अधिक तो नहीं है, उनमें शुगर की मात्रा तो नहीं है, हमें यह जांच कर लेना चाहिए। अगला है उचित मात्रा में उपभोग। जो आहार पूरक होते हैं दोस्तों वह उचित मात्रा में उपभोग करना चाहिए कि जैसे कि किसी डॉक्टर ने परामर्श किया, हमें हमें बताया है कि तुम्हें आहार पूरक एक महीने के लिए लेने हैं तो तुम्हें डेली के डेली हर रोज एक महीने के लिए लेना चाहिए। जिस प्रकार का उन्होंने बताया है उसी प्रकार से लेने चाहिए। उचित मात्रा में जितना हमारे शरीर को आवश्यकता है उतनी ही लेनी चाहिए उनकी। सेल्समैन व भ्रमित विज्ञापनों पर विश्वास न करें। फ्रेंड्स ये भी बहुत आवश्यक है। जैसे कि टीवी में ऐड आते हैं, आप देखते हो जो विज्ञापन आते हैं टीवी में, ऐड विज्ञापनों को बोलते हैं, जो टीवी में जो विज्ञापन आते हैं उस पर विश्वास नहीं करना चाहिए हमें। उनके विश्वास करने से अगर हमें वह विश्वास दिलवाते हैं कि यह आप लोगे तो आपके पैरों में जान आ जाएगी, इस प्रकार के कुछ विज्ञापन आते हैं, तो इस तरीके से आपको विश्वास नहीं करना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर से परामर्श ले लेना चाहिए। या फिर घर पे सेल्समैन आते हैं और वह ये कहते हैं कि ये दवाई लीजिए आप ऐसे ठीक हो जाएंगे, आप ये दवाई लेंगे तो ऐसे ठीक हो जाएंगे, पर आपको वह बातें नहीं माननी चाहिए। उससे पहले आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करा लेना चाहिए। अगर वह कहते हैं कि आपको इसकी आवश्यकता है तो आपको वह लेनी चाहिए। अगला है बच्चों की पहुंच से दूर रखें। हाँ फ्रेंड्स, जो बच्चे होते हैं उनकी पहुंच से इन सभी चीज़ों को दूर रखना चाहिए। बच्चे इन सभी चीज़ों का गलत इस्तेमाल कर सकते हैं, वह सारी की सारी गलती से खा सकते हैं क्योंकि बच्चे हैं उनमें दिमाग इतना होता नहीं है, वह छोटे होते हैं, अपनी जो सोच होती है उनकी इतनी हमारे तरह बड़ी नहीं होती है।
जो बच्चे होते हैं वह इतना सोच समझ के काम नहीं करते और इन, उन्हें नहीं पता होता है कि इसका क्या नुकसान हो सकता है। इसके लिए दोस्तों जो बच्चे हैं उन सभी चीज, उन सभी जो आहार पूरक जो होते हैं उनको बच्चों से दूर रखना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी। और अ-, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है उनका थैंक यू. फ्रेंड्स, अगर कोई परेशानी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और इसी के साथ जो ये चैप्टर कंप्लीट होता है।